Hello everyone, welcome to this video and my name is Aman Trivedi. और इस वीडियो सीरीज में हम बात कर रहे हैं IB ACIO के क्वेश्चंस की। पिछले वीडियो में हमने IB ACIO के कुछ क्वेश्चंस डिस्कस किए थे जो कि एग्जाम में पूछे जा चुके हैं IB ACIO के। तो आज के वीडियो में हम उसी को कंटिन्यू करेंगे और हम आज कुछ और Error Correction के, कल हमने Error Detection के क्वेश्चंस किए थे, आज हम Error Correction के क्वेश्चंस करने वाले हैं। Before I start, if you have not subscribe to the channel, channel को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि यहाँ पर आपको एसएससी से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन मिलती रहती है। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन करिए, क्योंकि टेलीग्राम चैनल आप, अ, जब तक ज्वाइन नहीं करेंगे वहाँ पे आपको अपडेट्स जो भी चीजें हैं आपको वहाँ पे मिल जाती है, तो इसलिए टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कर लीजिए। अगर आपने अभी तक हमारी वेबसाइट विजिट नहीं की है तो rbe learning dot com पे आपको जाना है और वहां पे आपको एक सेक्शन दिखेगा previous year papers का। इस पे जाके आप सारे मॉक टेस्ट प्रैक्टिस कर सकते हैं, एग्जाम्स की प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सारी चीजें मिल जाती हैं, तो ये सारी चीजें फ्री हैं आपके लिए, आप इसमें से प्रैक्टिस कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपने ऑफिसर्स बैच अभी तक ज्वाइन नहीं किया, आप ज्वाइन कर सकते हैं। आप हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया, वहां से लिंक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए और वहां से आप ऑफिसर्स बैच ज्वाइन कर सकते हैं। आप सिर्फ English का बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो this is our English batch, इसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत सारी हमारी फ्री प्लेलिस्ट हैं, यहाँ से आप अपनी, अ, अ, टॉपिक्स को कवर कर सकते हैं। साथ ही साथ और अदर कोर्सेज भी हैं जिन्हें आप देख सकते हैं। हम बात करने वाले हैं आज के वीडियो में Error Correction की। पिछले वीडियो में हमने Error Detection की बात की थी, आज के वीडियो में हम एरर, Error Correction की बात करेंगे कि जो जो चीजें आपके Error Correction में, अ, बचती हैं उनके बारे में हम आज के वीडियो में बात करने वाले हैं। Alright, so just a minute, Error Correction के बारे में हम आज के वीडियो में बात करने वाले हैं। या इट्स फाइन। शुरू करते हैं अपने क्वेश्चंस के साथ में। पहला क्वेश्चन हमारा आज का है, This newly arisen evidence could have proved to be the final nail in the coffin for the accused. कह रहा है जो न्यूली अराइजन, जो अभी हाल में ही उठा है, ठीक है, राइज मतलब होता है उगना और अराइज मतलब उठना, ये भी उसी सेंस में वर्ब हो जाता है, ठीक है। जैसे the newly arisen evidence could have proved, could have proved to be the final nail in the coffin for the accused, यानी अक्यूज के लिए दोषी जो जिसे करार किया जा रहा है उसके लिए ये final nail in the coffin हो सकता था। सो ऑप्शन दिए गए हमारे पास, evidence could prove, evidence could have been proved, evidence has proof और no correction. What is the correct answer to this question? देखिए, the newly arisen evidence could have proved to be the final nail in the coffin, could have proved. तो जब आप कुड हैव का इस्तेमाल करते हो और इसके साथ वर्ब थर्ड लगाते हो तो इसका मतलब होता है कि ऐसा किया जा सकता था, किया या नहीं किया इसके बारे में जानकारी उपलब्ध नहीं होती। For example, I could have provided more videos, I could have provided more videos to you, मैं आपको बहुत और और वीडियोस दे सकता था, दिया या नहीं दी इसके बारे में जानकारी नहीं है। तो कह रहा है this newly arisen could have proved, तो could have proved का सेंस यहां पर ठीक नहीं लगता है, क्योंकि जो सब्जेक्ट है हमारा, हमने जो पिछला वीडियो था हमारा Error Detection का, उसमें भी हमने यही बात करी थी कि दो तरीके के वाक्य होते हैं, एक होते हैं हमारे एक्टिव सेंटेंसेस, एक्टिव वॉइस, और दूसरा होता है हमारा पैसिव वॉइस। मैंने आपको बताया एक्टिव वॉइस में जो हमारा सब्जेक्ट होता है वो एक्शन कर रहा होता है। For example I write a letter. अब इस वाक्य में जो मैं हूं वो एक्शन परफॉर्म कर रहा है, लेकिन जब मैं लिखता हूं a letter is written by me, तो इस वाक्य में जो सब्जेक्ट हमारा लेटर है वो एक्शन को परफॉर्म नहीं कर रहा होता है, इसलिए ये पैसिव हो जाता है, करेक्ट। तो जो एविडेंस है वो खुद तो कोई प्रूव नहीं करेगा खुद को, करेक्ट। एविडेंस जो होगा वो खुद तो कोई एक्शन नहीं करने वाला है, राइट। इसका मतलब एविडेंस कैसा सब्जेक्ट होगा, पैसिव सब्जेक्ट होगा। क्योंकि एविडेंस हमारा पैसिव सब्जेक्ट होगा, इसलिए जो सेंटेंस का नेचर है वो कैसा रहेगा, पैसिव वॉइस का नेचर रहेगा। सेंटेंस का जो नेचर है वो कैसा रहेगा, पैसिव वॉइस का रहेगा। तो यहां पर हैज प्रूफ नहीं आएगा, कुड प्रूफ नहीं आएगा, आंसर होगा हमारा could have been proved. It will be the newly arisen evidence could have been proved to be the final nail in the coffin for the accused. Could have been proved, ऐसा किया जा सकता था, तो इसलिए इसको बात सही थी, इसका किया जा सकता था, बट ठीक है, लेकिन पैसिव नेचर हमें करना है, इसलिए हम बीन लगाएंगे और उसके साथ वर्ब थर्ड लगाएंगे। That is the only problem in this sentence. Clear है, बात समझ में आ गई? Could have been proved जो है सही होगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहता है I would wait for you at the metro station had I known that you would surely come. What is the answer to this question, बताइए। देखिए सवाल को और आंसर बताइए। It's a very good question. पिछले वीडियो में भी हमने सिमिलर क्वेश्चन डिस्कस किया था और मैंने आपको आंसर बताया था। क्या आंसर होगा इस सवाल का? देखो, कहता है I would wait for you at the metro station had I known that you would surely come. ये जो सेंटेंस है ये कैसा सेंटेंस है? कंडीशनल सेंटेंस है।
ठीक है, कंडीशनल सेंटेंसेस लिखने का तरीका मैंने आपको बताया। यहाँ पर आप देख रहे हो हैड प्लस वर्ब थर्ड आ रही है। इस तरीके के क्वेश्चंस में एक चीज तो आपके लिए आसान हो जाती है, आपको पता लगता है एरर कहाँ है और आपको इंप्रूव करना है। तो हैड के साथ वर्ब थर्ड आती है। कल के वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जो पास्ट कंडीशनल होते हैं, कल के वीडियो में मैंने आपको तीनों का इंट्रोडक्शन दिया था। मैंने आपको बताया था कि जो पास्ट कंडीशनल होते हैं, अगर आपने क्रैश कोर्स का वीडियो नहीं देखा है तो वो देखिए, प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, वहां पे मैंने सारी चीजें बताई हुई हैं। जो पास्ट कंडीशनल होते हैं उसमें मैंने आपको बताया है कि इफ वाले वाक्य में सब्जेक्ट के साथ में आती है, है आता है हैड, उसके साथ आता है वर्ब थर्ड, उसके साथ आता है आपका ऑब्जेक्ट। और जो इसका ये तो हो गया कंडीशन वाला सेंटेंस, जो इसका रिजल्ट वाला सेंटेंस होता है उसमें आपके आता है सब्जेक्ट, उसके साथ में आता है would have, could have, should have, और उसके साथ आती है वर्ब थर्ड, उसके साथ आती है ऑब्जेक्ट। ठीक है, एक तो ये तरीका हो गया लिखने का। इसी सेंटेंस को दूसरा तरीका होता है लिखने का क्या, अगर हम इस इफ को नहीं लिखना चाहते हैं तो हम क्या कर सकते हैं, हम इन्वर्जन कर सकते हैं। इन्वर्जन करने पे क्या होता है, ये हैड उठ के शुरू में आ जाता है, तो ये बन जाता है had plus subject plus verb third plus object. ठीक है, बाकी चीजें सेम रहती हैं, ये आपका यहां पर हो जाता है had plus subject plus verb third plus object. बात समझ में आई? तो इस तरीके से भी इसे लिखा जा सकता है। इससे ये सेंटेंस इंटेरोगेटिव नहीं बन जाता है, ये इन्वर्जन होता है। इन्वर्जन क्या होता है, कंडीशनल सेंटेंसेस क्या होते हैं, अगर आप इन सारे शब्दों से बिल्कुल ही अनजान हैं तब तो देखिए आप पूरा पढ़िए, और अगर थोड़ा बहुत कंफ्यूजन है तो प्लेलिस्ट में जाइएगा चैनल की, आपको ग्रामर का क्रैश कोर्स दिखेगा। तीन वीडियो का क्रैश कोर्स है, उसे आप निपटा लीजिए, उससे आपका बहुत कुछ कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो उसको जरूर देखिए। एनीवेज, तो अब यहां पर आप क्या देख रहे हो, हैड के साथ में वर्ब थर्ड रखा हुआ है। जब वाक्य में हैड के साथ वर्ब थर्ड ऑलरेडी रखा हुआ है तो हम क्या करेक्शन करेंगे, हम वुड वेट की जगह क्या कर देंगे, would have waited will be the correct. I would have waited for you at the metro station had I known that you would surely come. ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है everyone carefully and methodically were trying to solve the problem given by the boot camp instructor. ठीक, बहुत बेसिक क्वेश्चन तो ये है कि सब्जेक्ट हमारा यहां पर क्या है, एवरीवन। आप सभी को पता होना चाहिए, इतना तो कॉमन सेंस होना चाहिए कि अगर सेंटेंस में हमारे everyone, someone, somebody, anybody nobody, ये इनडेफिनिट प्रोनाउंस अगर हमारे सब्जेक्ट होते हैं तो इनके साथ जो हेल्पिंग वर्ब आती है वो कैसी आती है? सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब आती है, करेक्ट। और यदि प्रोनाउन लगाने की बात आ जाए, इन सभी के लिए कोई प्रोनाउन लगाने की बात आ जाए, आगे एक सेंटेंस में पॉजेसिव प्रोनाउन लगाने की बात आ जाए, तो आप सभी के लिए प्रिफरेबली हिज लगाते हो। अगर अनटिल अनलेस ये क्लियर ही है कि हम फीमेल्स के बारे में बात कर रहे हैं तभी हम हर लगाएँगे, अदरवाइज हम जनरली हिज लगाते हैं, ठीक है। For example if I have to write someone has left his, her or their mobile phone at the table. So when you look at this sentence, आप सब्जेक्ट देखते हो समवन, तो आप यहाँ पे ऑटोमेटिकली हिज लगाओगे, हर या दियर नहीं लगाओगे, ये बात ध्यान रखना है, ठीक है। Now coming to back to the question, आपने यहाँ क्या देखा? एवरीवन, तो एवरीवन के हिसाब से यहाँ वर तो नहीं आ सकता, क्या आएगा? वॉज ही आएगा, करेक्ट है। वॉज आएगा तो ये वाला सही हो सकता है, वर तो बिल्कुल ही इनकरेक्ट है, ठीक है। Now everyone was carefully and methodically trying to, आगे आप देखते हो ट्राइंग लगा हुआ है। अगर वाक्य में आगे ट्राइंग लगा हुआ है, यहाँ पर भी आप देख रहे हो ट्राइंग लगा हुआ है। अगर आपने हेल्पिंग वर्ब हैड लगा दी है तो हैड के साथ में बच्चों क्या आता है? हैड के साथ में आता है वर्ब की थर्ड फॉर्म। यदि हैड के साथ में आता है वर्ब की थर्ड फॉर्म तो ट्राइंग तो बिल्कुल ही नहीं होगा, ठीक है। ट्राई ट्राइड होना चाहिए था, तो आंसर हमारा यहाँ पर फोर्थ हो जाता है। बात क्लियर है, समझ में आ गई? Next question number four, if you want to grow you must apply in whatever you do. देखो अब ये सेंटेंस कंडीशनल सेंटेंस के हिसाब से देखो तो ये आपका किसमें दिखता है वाक्य आपका सिंपल प्रेजेंट में, ओके। आगे वाली बात मस्ट अप्लाई लिखा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं, ought to apply, should apply, must apply. क्या करेक्शन है यहाँ पर? करेक्ट फ्रेज होता है, करेक्ट इडियम होता है हमारा apply oneself to something. Apply oneself to something का मतलब होता है अपने आप को किसी चीज के लिए डेडिकेट कर देना, उसके लिए कड़ी मेहनत करना और डिलीजेंटली मेहनत करना, खूब कड़ी मेहनत करने के सेंस में ही आता है। तो अप्लाई वनसेल्फ टू समथिंग का मतलब होता है to work hard and diligently, ठीक है। अब आप देख रहे हो अप्लाई वनसेल्फ लिखा है, यानी कि यहाँ पर कौन सा प्रोनाउन आएगा? रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन आएगा, करेक्ट है। अगर रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन आएगा तो आपको यहाँ पर रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन लगाना पड़ेगा। वो ऑप्शन हमने यहाँ योरसेल्फ लगा दिया, उसकी आवश्यकता नहीं है। और उसके बाद टू आएगा, इन नहीं आएगा, तो ये भी गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। आंसर हमारा क्या हो जाएगा? क्लियर है? Is it clear to everybody? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव।
या I require, I requested the audience to refrain from speaking during the show. I requested the audience to refrain from. देखिए कल मैंने आपको कल के वीडियो में पढ़ाया भी था, abstain from, refrain from, lead to, ठीक है, कुछ आपके फिक्स प्रीपोजिशन होते हैं जो इस्तेमाल होते हैं, वो यहाँ सही यूज हुआ है, to refrain from speaking the, the show. और याद रखिए अब्सटेन फ्रॉम अल्कोहल, किसी चीज किसी काम से बचने के लिए अब्सटेन आता है, बोलने से बचने के लिए रिफ्रेन आता है। तो abstain from alcohol, refrain from saying something. तो आंसर यहाँ क्या हो जाएगा, no substitution, because it's completely fine. Question number six कहता है in general, in journals writers records his experiences and reflect on their value और importance. What is the subject here? Journals में क्या करते हैं राइटर्स, राइटर्स बच्चों कैसा सब्जेक्ट है, प्लूरल सब्जेक्ट है। And you can see that यहां पर आपने दियर का इस्तेमाल किया हुआ है, करेक्ट। इसका मतलब सब्जेक्ट हमारा प्लूरल है। अगर बच्चों सब्जेक्ट हमारा प्लूरल है तो आपने हिज का इस्तेमाल यहाँ पे क्यों किया है, यहाँ पे भी किसका इस्तेमाल आएगा, दियर का। अगर यहाँ पे भी दियर का इस्तेमाल आएगा तो यहाँ रिकॉर्ड्स नहीं होगा, क्या हो जाएगा, रिकॉर्ड, ठीक है। इसलिए रिकॉर्डिंग सही नहीं है, रिकॉर्डेड सही नहीं है, आंसर होगा फोर, ठीक है। In journals writers record their experiences and reflect on their value और, ठीक। क्वेश्चन नंबर सेवन बताइए, it is ironical that the students had to be punished because of a report submitted by a teacher who himself was not above suspicion. तो ऑप्शंस में दिया है irony, ironically, ironicism. What is the correct answer to this question? It is what? It is ironical. Ironical is the correct answer, ठीक है। It is ironical, आप एडजेक्टिव की आवश्यकता है, ironical is the correct word here, ironical है तो आंसर हो जाएगा हमारा नो सब्स्टिट्यूशन रिक्वायर्ड, ठीक है। It is ironical. Question number eight, there always have been a sizable influx of immigrants from Mexico into America, Mexico, okay. So subject हमारा क्या है, देयर. ध्यान दीजिए, अगर हमारा सब्जेक्ट देयर होता है तो जो हेल्पिंग वर्ब है वो हमेशा उसके बाद आने वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग लगती है, ठीक। For example, there dash a bus, there dash forty students. तो अब आपको इज और आर में से भरना हो तो आप किसको भरोगे यहाँ? ठीक है, अगर आपको इज और आर में से भरना हो तो आप किसे फिल करोगे? यहाँ पर आप भर दोगे देयर इज अ बस और यहाँ भरोगे आर। क्यों? क्योंकि बस सिंगुलर है और स्टूडेंट्स प्लूरल है, करेक्ट है? ठीक है, यदि ऐसा है तो आप यहाँ पर आ, देखोगे कि सब्जेक्ट हमारा क्या है। सब्जेक्ट है हमारा अ साइजेबल इन्फ्लक्स। ये कैसा है? सिंगुलर है। क्या आप देख पा रहे हो आर्टिकल ए का प्रयोग है। ठीक, अगर यह सिंगुलर है तो देयर वर नहीं हो सकता और हैव तो नहीं हो सकता, तो ये भी नहीं हो सकता। यहां लिखा है देयर इज ऑलवेज बीइंग, इज के साथ में बीइंग कब आता है? प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के पैसिव में। प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के पैसिव में हम इज एम आर के साथ में बीइंग का प्रयोग करते हैं, करेक्ट है? ठीक, ऐसा है। तो जब आप यहां देख रहे हो कि इस वाक्य में को क्या हम प्रेजेंट परफेक्ट प्रेजेंट कंटिन्यूअस में इस्तेमाल प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में एक्सप्रेस करना है, नहीं करना है, तो सिंपली आप क्या लिखो, there has always been be more not is. ठीक, क्वेश्चन नंबर नाइन बताइए, कहता है undercover officers were sent to gather information and they gave evidence in court from behind screens to protect their identities. एक बात ध्यान से समझिए, इंफॉर्मेशन को आप हमेशा गैदर करते हो, कलेक्ट भी कर सकते हो इंफॉर्मेशन को आप, ठीक है। वेल्थ को आप एक्वायर करते हो, एक्वायर वेल्थ, वेल्थ आप एक्वायर करते हो, एक्सपीरियंस को आप गेन करते हो, नॉलेज है तो उसे भी आप गेन करते हो, ठीक है, समझना है इस चीज को। तो टू प्रोटेक्ट दियर आइडेंटिटीज लिखा हुआ है। Undercover officers were sent, they gave their they gave evidence in court from behind screen, यानी कि पर्दे के पीछे से उन्होंने जानकारी दी, किस लिए? To protect their identities. Subject हमारा क्या है? दे, उसके लिए क्या रहा है? दियर। तो ये सही लिखा हुआ है, हिज आइडेंटिटी नहीं होगा, इन प्रोटेक्टिंग नहीं होगा, टू प्रोटेक्टिंग नहीं होगा, आंसर हमारा क्या हो जाएगा? नो इंप्रूवमेंट। क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा है books costing money and requiring the user to read them for the idea to spread. What is the answer to this question बताइए। Books costing money, books costing money and requiring the user to read them for the idea to spread.
देखो आपने यहाँ क्या लिखा है, कॉस्टिंग मनी एंड रिक्वायरिंग। आप क्या देख रहे हो, वर्ब की आईएनजी फॉर्म का प्रयोग आप होते हुए देख रहे हो, करेक्ट है भैया। अगर वर्ब की आईएनजी फॉर्म का प्रयोग आप कर रहे हो तो वर्ब के आईएनजी फॉर्म का प्रयोग हम कुछ ही केसेस में करते हैं, या तो वाक्य में इज एम आर आए, यानी कि वाक्य या तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में हो, या तो पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में हो, और या तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में हो, करेक्ट है। ऐसा कुछ भी नहीं दिखता है ये। और ये कैसी बात कह रहा है, एक यूनिवर्सल ट्रुथ को एक्सप्रेस कर रहा है। ये आप जो सेंटेंस है ये आपके एक यूनिवर्सल ट्रुथ को एक्सप्रेस कर रहा है, यानी कि एक फैक्ट बता रहा है कि बुक्स पैसे कॉस्ट करती हैं और उनको यूजर को रिक्वायर्ड होता है उस आइडिया को स्प्रेड करने के लिए रीड करना, ठीक है। तो एक आइडिया, एक फैक्ट की बात कर रहे हो, और फैक्चुअल स्टेटमेंट्स हम किस टेंस से एक्सप्रेस करते हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस से एक्सप्रेस करते हैं, ठीक है, प्रेजेंट इंडेफिनिट से एक्सप्रेस करते हैं। सब्जेक्ट हमारा कैसा है, प्लूरल है। अगर सब्जेक्ट हमारा प्लूरल होता है तो वर्ब कैसा आता है हमारा, अगर सब्जेक्ट हमारा प्लूरल होता है तो वर्ब आता है हमारा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, करेक्ट है। तो कॉस्टिंग की जगह पे आ जाएगा कॉस्ट और रिक्वायरिंग की जगह पे आ जाएगा रिक्वायर। तो it will be books cost money and require the user to read them for the idea to, ठीक है। Next question number 11, He was one of the most respected generals because of his care for the men and his record as a fighter. What is the correct answer to this question? बताइए। He was one of most respected generals. शायद मैंने इसका जवाब जो है वो सेंटेंस को पढ़ते वक्त बोल भी दिया है। What is the correct answer to this question बताइए। देखिए आपको पता होना चाहिए कि सुपरलेटिव डिग्री के पहले आप आर्टिकल द का प्रयोग करते हो, ठीक है। तो यहाँ मोस्ट रिस्पेक्टेड से पहले क्या आ जाएगा, ठीक है, आंसर हो जाएगा हमारा ये, he was the most respect नहीं respected, he was the most respected generals because of his care for the men and his record as a fighter. ठीक है, बस एक बात आपको समझ लेनी है कि वन ऑफ के साथ में हमेशा प्लूरल नाउन आता है, ठीक है, वन ऑफ के साथ प्लूरल नाउन आता है। सब्जेक्ट हमारा वन रहता है, इसलिए जो वर्ब होता है वो सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब होता है, ठीक है, क्लियर। आगे बढ़ते हैं, question number 12, there are some people who think they are God's gift to mankind. ठीक है, there are some people who think. अब इसी सवाल में जैसे आगे बढ़ लेते हैं थोड़ा सा, अगर यहाँ पर ऐसा है और उसके बाद मान लो अगर हम यहाँ पर रिलेटिव प्रोनाउन हु का प्रयोग कर रहे हैं, ठीक है, तो रिलेटिव प्रोनाउन का जब हम प्रयोग करते हैं हु, हुम या विच का, तो आपको ये ध्यान देना है कि एंटीसीडेंट क्या है। अगर एंटीसीडेंट सिंगुलर है तो वर्ब सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब हो जाएगी, अगर एंटीसीडेंट प्लूरल है तो वर्ब जो है प्लूरल हेल्पिंग वर्ब हो जाएगी। ठीक, इस वाक्य में हु का एंटीसीडेंट है पीपल, पीपल, पुलिस, पब्लिक, ये सारे वर्ड्स जो होते हैं हमारे कैसे होते हैं, प्लूरल होते हैं। ठीक है, प्लूरल होते हैं। जब ये हमारे प्लूरल होते हैं तो इनके साथ में जो वर्ब आएगी वो कैसी आएगी, प्लूरल आएगी। तो ये ठीक है। यहाँ there are some people who think they are God's gift to mankind, तो आंसर हो जाएगा हमारा नो सब्स्टिट्यूशन रिक्वायर्ड। ठीक, क्वेश्चन नंबर 13 कहता है he did exact he did exceptionally well in his exams because he had tutored all week. कह रहा है उसने एग्जाम में इसलिए अच्छा किया because he had tutored all week. यार मतलब तुमने ट्यूशन पढ़ाई इसलिए तुमने ही एग्जाम में अच्छा किया, ऐसा थोड़ी होगा। कहना ये चाह रहा है कि उसने एग्जाम में एक्सेप्शनली अच्छा किया क्योंकि उसे ट्यूशन पढ़ाई गई थी पूरे हफ्ते, क्योंकि उसे ट्यूशन पढ़ाई गई थी पूरे हफ्ते। तो he was tutored well, he was tutored all the week, correct. उसे ट्यूशन पढ़ाई गई थी, यानी कि जो सब्जेक्ट है वह कोई कार्य नहीं कर रहा है, वो कैसा है, पैसिव है। अगर पैसिव है तो सेंटेंस का स्ट्रक्चर भी कैसा हो जाएगा, पैसिव हो जाएगा। अगर पैसिव हो जाएगा तो हैड ट्यूटर्ड नहीं होगा, had been, had been, had been के साथ पैसिव केस में हमेशा वर्ब थर्ड आती है, तो ट्यूटरिंग नहीं हो सकता, नो करेक्शन नहीं होगा, आंसर हो जाएगा fourth, as he had been tutored all. ठीक, तो he did exceptionally well in his exams as he had been tutored all week. ठीक, he had been tutored all week, correct है। आगे बढ़ते हैं। No sooner did we arrived at the airport than we got into an argument with the cab driver. तो आप ध्यान रखिए नो सूनर के साथ क्या आता है, Then। ठीक, कैसे ध्यान रखेंगे, सूनर क्या है बच्चों, सून, सून होता है, सून की कंपैरेटिव डिग्री होती है सूनर। तो ध्यान रखिए कि कंपैरेटिव डिग्री के साथ में हमेशा क्या आता है, then, correct. कंपैरेटिव डिग्री के साथ हमेशा क्या आता है, Then। तो कंपैरेटिव डिग्री के साथ हमेशा क्या आएगा, Then। ठीक, एक बात। दूसरी बात यह ध्यान रखना है कि अगर वाक्य में आपके हार्डली, स्कार्सली रेयरली, इनका प्रयोग होता है तब देन नहीं आता, तब क्या आता है? व्हेन। तब क्या आता है? व्हेन। और साथ में इन्वर्जन का प्रयोग तब भी होता है, जैसे यहाँ पे हुआ है, यहाँ पे भी इन्वर्जन का प्रयोग होता है। ठीक, इन्वर्जन क्या होता है? एडवर्ब अगर वाक्य के शुरुआत में आती है तो हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट से पहले लग जाती है, उसे इन्वर्जन कहते हैं। डिटेल में पढ़ने के लिए या तो कोर्स में पढ़ लो या ग्रामर का जो क्रैश कोर्स है उससे पढ़ लो। ठीक, no sooner did we arrive लिखा है। अब ध्यान दीजिए कि अगर वाक्य में हमारे डिड का प्रयोग होता है तो सब्जेक्ट के साथ में आता है डिड, डिड के साथ में आता है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और उसके साथ में आता है हमारा ऑब्जेक्ट। ठीक, तो यहाँ पर did we arrive, had we arrive नहीं होगा, हैड के साथ में वर्ब थर्ड आती है तो हैड वी अराइव नहीं होगा, no sooner than we arrive नहीं होगा, नो करेक्शन नहीं होगा। आंसर हमारा क्या हो जाएगा? Second. No sooner did we arrive at the airport than we got into an argument with the cab driver. ठीक है, तो no sooner did we arrive होगा, अराइव्ड नहीं होगा, अराइव्ड का प्रयोग नहीं होगा, अराइव हो जाएगा, आंसर हो जाएगा हमारा second. No sooner did we arrive at the airport than we got into an argument with the cab driver. ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15। इस सवाल पे बेस्ड, इसी कंसेप्ट पे बेस्ड कल के वीडियो में भी एक क्वेश्चन था हमारा, neither did he give his term. देखो अब यहाँ पे डिड का प्रयोग हो रहा है तो आप देख रहे हो कि वर्ब फर्स्ट आ रहा है, अगेन यहाँ पे इन्वर्जन का प्रयोग है। आपको मैंने क्या पढ़ाया था? मैंने पढ़ाया था आपको कि कल अगर नीदर का प्रयोग है तो भैया क्या आता है? नॉर आता है, और अगर हेल्पिंग वर्ब की बात हो तो जो भी सब्जेक्ट नियरेस्ट होगा उसके अकॉर्डिंग आ जाएगी। ठीक, गिव लिखा है तो यहाँ ऑन और की जगह क्या हो जाएगा? नॉर हो जाएगा। ठीक, साथ ही साथ यहाँ पर आप देख रहे हो और हिज असाइनमेंट, तो जिस प्रकार यहाँ पर इन्वर्जन प्रयोग हुआ है यहाँ पे भी हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा nor did he submit his assignments. Neither he give his term paper nor he did he submit his assignment. ठीक, question number 16, everyone waiting for their turn for the interview were in the form were in formals except Tanmay and me. ठीक, प्रोनाउन के चैप्टर का एक कंसेप्ट होता है हमारा, क्या ध्यान दीजिए कि अगर हमारा प्रीपोजिशन का प्रयोग हो रहा है कहीं पे तो उसके बाद हमेशा ऑब्जेक्टिव केस आता है। ठीक है, यहां पर जो एक्सेप्ट है ये एज अ प्रीपोजिशन ही प्रयोग हो रहा है।
तो इसके साथ में क्या आएगा? ऑब्जेक्टिव केस। तो तन्मय एंड मी जो है आपका सही लिखा हुआ है, ठीक, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। Everyone waiting for their turn for the interview were in. अब ये जो वर आ रहा है वो किसके लिए आ रहा है? सब्जेक्ट वर का क्या है? वर का सब्जेक्ट है एवरीवन। और अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया क्या कि एवरीवन अगर हमारा सब्जेक्ट होता है तो जो हेल्पिंग वर्ब आती है वो आती है वॉज, ठीक। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा? सेकंड, ठीक है। यहां पर तन्मय एंड आई हो रहा है तो ये वाला इसलिए गलत है, ये वाला वर है इसलिए गलत है, आंसर हो जाएगा हमारा, ठीक। क्वेश्चन नंबर 17 कहता है it is high time that civilians awake to the dangerous situation around surrounding them, danger surrounding them. ध्यान दीजिए, अगर वाक्य की शुरुआत it is high time, it is right time, इनका प्रयोग होता है तो इसके बाद आप हमेशा वर्ब की सेकेंड फॉर्म का प्रयोग करते हो, ठीक है। तो इट इज हाई टाइम लिखा है तो इसके साथ में वर्ब की सेकेंड फॉर्म आएगी हमेशा। तो अवेकेंस नहीं हो जाएगा, अवेकेंस नहीं हो जाएगा, सिंपली क्या हो जाएगा? वोक अप टू। तो it is high time that civilians woke up to the danger surrounding. Question number 18 कहता है hardly had he finished his meal and it started raining. अभी मैंने आपको बताया क्या कि अगर हार्डली का प्रयोग हो तो इन्वर्जन होता है, आप देख रहे हो ये सही है। और हार्डली के साथ में अभी मैंने आपको क्या बताया कि नो सूनर के साथ में आता है देन, देन और हार्डली के साथ में आता है व्हेन। तो यहां एंड है, यहां देन है, आंसर हो गया हमारा व्हेन वाला। Is there any confusion in that? Question number 19 कह रहा है the ability to read old Sanskrit scriptures in today's world seems like a lost art. The ability to read old Sanskrit scriptures in today's world seems like a lost art. तो आपको पता होना चाहिए कि जो अपोस्ट्रोफे एस है ये जनरली हम लिविंग बींग्स के साथ में इस्तेमाल कर सकते हैं, नॉन लिविंग के साथ में इस्तेमाल नहीं कर सकते। For example I can not say pens cap, this is wrong, ठीक है। जनरली आप लिविंग बींग्स के लिए ही इस्तेमाल कर सकते हैं। But if I have to say, but there are five exceptions, there are five exceptions. First, if you are using for the names of cities, ठीक है, तो आप यूज कर सकते हो like Kanpur's pollution, Delhi's pollution, Delhi's population, you can use for that. Other than that, if you are talking about time, तो आप यूज कर सकते हो like yesterday's leave.
ठीक है, टुडेज वर्ल्ड आप यूज कर सकते हो। थर्ड हमारा हो जाता है सेलेस्टियल बॉडीज के लिए। सेलेस्टियल बॉडीज मतलब हो जाता है heavenly bodies floating in space या यूनिवर्स। तो earth atmosphere, sun's rays, moon's light आप यूज कर सकते हो इन सभी के लिए। फोर्थ हमारा हो जाता है इडियमेटिक एक्सप्रेशंस, यानी कि जो इडियम्स हैं उनमें अगर अपोस्ट्रोफी एस लगा हुआ है तो हम उससे छेड़छाड़ नहीं करते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारा इडियम्स है एट एन आर्म्स लेंथ, ठीक है, at at stone's throw. Even though stone जो है आपका नॉन लिविंग है बट इसके साथ में अपोस्ट्रोफी एस लगा हुआ है तो वो करेक्ट है क्योंकि इडियम है। और फिफ्थ हमारा हो जाता है पर्सोनिफिकेशन, यानी कि अगर कोई नॉन लिविंग थिंग है लेकिन अगर उसे हम पर्सोनिफाई कर रहे हैं, यानी कि अगर उसे हम ह्यूमन की तरह ट्रीट कर रहे हैं तो वो भी उसके साथ भी अपोस्ट्रोफी एस यूज कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल कोर्ट या गवर्नमेंट, ये सारी चीजें नॉन लिविंग है। कोर्ट जो है वो नॉन लिविंग है बट हम कोर्ट्स ऑर्डर कह सकते हैं क्योंकि कोर्ट को हम as a human being treat करते हैं, हम कोर्ट को ही जज मान लेते हैं, तो उसे ह्यूमन बीइंग की तरह ट्रीट कर रहे हैं इसलिए अपोस्ट्रोफी एस लगा सकते हैं। इसके अलावा आप करेंसी के साथ में यूज कर सकते हो, लेंथ वेट के बताने वाली चीजों के साथ कर सकते हो, नीडल्स एज एज बताने वाली चीजों के लिए कर सकते हो। There are some other exceptions as well. Turns weight weight बताने वाली चीजों के साथ कर सकते हो, ठीक है। These are some exceptions. Detail में जानने के लिए तो ग्रामर क्रैश कोर्स देख लो या कंप्लीट को ग्रामर के क्रैश कोर्स में आपको पढ़ाया गया है सब, ठीक है। बेसिक आइडिया मैंने आपको दिया, तो टुडेज वर्ल्ड लिखना सही है। ऐसा नहीं लिखेंगे, ऐसे कब लिखते हैं, जब हमारा सब्जेक्ट के एंड में एस आ रहा होता है तब हम इस प्रकार लिखते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे लिखना है बॉयज हॉस्टल, अब हॉस्टल है बॉयज का तो उसमें बहुत सारे लड़के रहते होंगे, तो प्लूरल लिखना जरूरी है। And in that case I will write like that कि बॉयज हॉस्टल, ठीक है। टुडे जो वर्ड है हमारा इसमें कोई ऐसा एस नहीं आ रहा, तो ये लिखना सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। टुडेज वर्ल्ड, टुडेज वर्ल्ड सही लिखा हुआ है। इसके अलावा ए का प्रयोग कब होता है, जब इसके साथ में कॉन्सोनेंट साउंड आता है, और एन का प्रयोग कब आता है, जब वाउल साउंड आता है। लॉस्ट जब बोलते हैं एल, लॉस्ट, लॉस्ट, यानी कि it's a consonant sound. When it's a consonant sound तो एन का प्रयोग नहीं हो सकता है। पहला इसलिए गलत हो गया, दूसरा इसलिए गलत हो गया, ठीक है। चौथे क्वेश्चन पे, ऑप्शन पे आते हैं, in today's world seem like.
ठीक है, अब सब्जेक्ट हमारा क्या है? The ability, the ability to read old Sanskrit scriptures in today's world seems like a lost art. तो ये जो वर्ब है हमारी सीम्स, ये किसके लिए प्रयोग हो रही है? ये प्रयोग हो रही है एबिलिटी के लिए। एबिलिटी में आई टी वाई आ रहा है, इससे हमें ये पता लगता है कि यह एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन है और एब्स्ट्रैक्ट नाउन अनकाउंटेबल होती है तो उसके लिए सिंगुलर वर्ब आएगी। तो सिंगुलर वर्ब का प्रयोग यहाँ सही है, इसलिए आंसर हमारा क्या हो जाता है? नो करेक्शन। ठीक है, थोड़ा डीप में चले गए बट थोड़े बहुत कंसेप्ट हमारे रिवाइज हो गए। That is the whole purpose of these videos. Question number 20, आपने कई लोग बोलते हैं ना कि रूल्स याद कैसे रखें, that is how you remember the rules when you keep revising them time to time. There are many health related benefits in becoming active and participating in local sport and recreational activity. So in becoming active and participating in local sport and recreational uh, activities. तो कह रहा है देयर बहुत सारे बेनिफिट्स हैं किसमें, अगर आप क्या करते हो, अगर आप एक्टिव हो जाते हो, इन बिकमिंग एक्टिव, तो अब आप ये देखो कि यहां पर इन लिखा हुआ है और इन अंडरलाइन नहीं है। अगर इन अंडरलाइन नहीं है तो उसके बाद में बिकमिंग लिखना सही है, इसलिए इसमें आंसर जो हो जाएगा नो इंप्रूवमेंट होगा, ये करेक्ट है। There are many health benefits related benefits in becoming active and participating in local sport. Question number 21 कहता है a republic is a form of government where a republic is a form of government where country is considered a public matter, not the private concern or property of the rulers. तो republic, sorry, a republic is a form of government. आपने यहां पर कंजंक्शन यूज किया है वेयर, आपने यहां पर कंजंक्शन प्रयोग किया है वेयर। वेयर का प्रयोग आप कब करते हो? वेयर का प्रयोग आप करते हो जब आपको प्लेस बताना होता है। ठीक है, जब आपको प्लेस बताना होता है। क्या यहां पर हमें प्लेस बताना है? नहीं। तो जब प्लेस नहीं बताना है, क्योंकि जो एंटीसीडेंट है वो गवर्नमेंट है, तो गवर्नमेंट के लिए प्लेस नहीं यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे? विच। तो a republic is a form of government in which, एक गवर्नमेंट का फॉर्म है जिसमें क्या होता है, country is considered a public matter not the private concern और प्रॉपर्टी ऑफ द रूलर्स। तो इन विच लिखना सही है, in which country is considering नहीं होगा। ठीक है, कंट्री को कंसीडर किया जाता है, यानी कि जो नेचर है अगेन कैसा है, कंट्री को कंसीडर किया जा रहा है, कंट्री कुछ नहीं करती है, तो नेचर कैसा हो गया, पैसिव। यदि नेचर पैसिव है तो आंसर हमारा फोर्थ ही हो जाएगा, in which the country is considered a public matter not the private concern और प्रॉपर्टी ऑफ द।
ठीक है, is it clear to everybody? बात समझ में आ गई? चलिए, so this is it for this video जिसमें हमने बात करी सारे Error Correction के वीडियोस की। अगले वीडियो में हम फिल इन द ब्लैंक्स का डिस्कशन करेंगे जो कि एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। अगेन आपने अगर वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल अब तक ज्वाइन नहीं किया तो जरूर से ज्वाइन कर लो, क्योंकि अपडेट्स आपको वहां पे सारे मिल जाते हैं। अगर आप प्रीवियस ईयर papers की प्रैक्टिस करना चाहते हैं, मॉक टेस्ट लगाना चाहते हैं, तो हमारे rbe learning dot com website पे जाके प्रैक्टिस कर सकते हैं प्रीवियस ईयर papers को। इसके अलावा अगर आप ने ऑफिसर्स बैच नहीं ज्वाइन किया तो ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पे आपको डेली टारगेट्स दिए जाते हैं कि आज आपको क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, सारी कुछ बताई जाती हैं आपको चीजें। वीडियोस आपको बता दिए जाते हैं कि आज ये वीडियोस देखने हैं, क्या क्या होगा, सब चीजें मिलती रहती हैं। सारे सब्जेक्ट्स आपके कंप्लीट हैं, everything has been completed here, आप इससे तैयारी कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप English के बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं तो this has been English course. इसके अलावा अदर प्लेलिस्ट है हमारी जिसके थ्रू आप पढ़ सकते हैं। मैंने आपको बताया ये जो grammar English grammar crash course है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके थ्रू ग्रामर क्रैश कोर्स के रिलेटेड ग्रामर से बहुत सारी कंसेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे। कुछ ही तीन वीडियो हैं आपके, ये बेसिकली देख लो तो ग्रामर का क्रैश कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। साथ ही साथ और अदर बहुत सारे कोर्सेज हैं जिन्हें आप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। आशा करते हैं जितना इस वीडियो में पढ़ाया वो समझ में आया होगा। अगले वीडियो में मिलेंगे और बात करेंगे error fill in the blanks के क्वेश्चंस की जो कि IB ACIO के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and have a very great day. Thank you so much, bye bye.